आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे ms word का बेसिक लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक की जितनी भी शॉर्टकट कीज़ होती हैं उन सभी के बारे में, और साथ ही में पूरे डिटेल में आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि कौन सा की हम किस लिए यूज़ करते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को आप स्किप नहीं कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम अपना ये वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पे अपना ms word open कर लिया है और साथ ही में हम शॉर्टकट की यूज़ कर पाएँ उसके लिए हमने यहाँ पे कुछ टेम्पररी टेक्स्ट भी ऐड कर लिए हैं। तो अब मैं आपको जो भी शॉर्टकट कीज़ बताऊंगा ये सभी शॉर्टकट कीज़ सीरियली वाइज रहेंगी ताकि आपको भी समझने में दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहला शॉर्टकट की हमारा है कंट्रोल ए। तो जैसे ही आप कंट्रोल ए प्रेस करेंगे कीबोर्ड से तो आपका जो टेक्स्ट होगा, या मान के चलिए चार्ट बनाए हैं या इमेज ऐड किए होंगे वर्ड का पेज में, तो जो भी चीज़ें आप यहाँ पे ऐड करके रखे रहेंगे वो सभी चीज़ें सेलेक्ट हो जाएगी। तो सभी चीज़ों को सेलेक्ट करने का काम करता है कंट्रोल ए। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जो कि है आपका कंट्रोल बी। इस शॉर्टकट की का यूज़ करते हैं हम टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसको हम लोग बोलते हैं कंट्रोल सी। ये क्या करता है, आपने जो भी टेक्स्ट यहाँ पे लिए होंगे उसको सेलेक्ट किए होंगे, ये इसको कॉपी करने का काम करता है। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की ओर, जिसको बोलते हैं कंट्रोल डी। तो जैसे ही आप कीबोर्ड से कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। जो आप यहाँ पे देखे होंगे होम बटन में आपको यहाँ पे फॉन्ट देखने को मिलता है, ये इसी का डायलॉग बॉक्स है जो कि कंट्रोल डी प्रेस करने पर ओपन होता है, फिर हम उसका यूज़ कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जो कि है आपका कंट्रोल ई। ये क्या हम क्या करता है, टेक्स्ट को अलाइन करता है सेंटर में। मान के चलिए ये हमारा लाइन है, इसको हमको सेंटर में लेना है, तो इसके लिए हम सिंपली शॉर्टकट की यूज़ कर सकते हैं कंट्रोल ई। तो जैसे ही हमने कंट्रोल ई प्रेस किया तो आप देखिए कि हमारा जो टेक्स्ट था वो सेंटर में आ गया। तो अब बढ़ते हैं हम अपनी अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका नाम है कंट्रोल एफ। ये क्या करता है, टेक्स्ट को फाइंड करने का जो हमारा नेविगेशन वाला जो पैनल होता है वो इस चीज़ को ओपन कर देता है। तो जैसे हम कंट्रोल के साथ में यहाँ पे एफ प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके सामने यहाँ पे एक नेविगेशन का पैनल आता है।
जो क्या करता है कि जो भी टेक्स्ट आप यहाँ पे लिखेंगे वो टेक्स्ट को ये आपके डॉक्यूमेंट में सर्च करता है और यदि वो टेक्स्ट यहाँ पे मिल जाएगा तो उस टेक्स्ट को ये हाईलाइट करके आपको दिखा देगा कि ये टेक्स्ट यहाँ पे मौजूद है। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका नाम है कंट्रोल के साथ में जी हम जब प्रेस करेंगे तो आपके सामने डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा गो टू का, जो कि फाइंड और रिप्लेस के अंदर में ही आपने देखा होगा कि आपको यहाँ पे गो टू का भी एक ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसकी मदद से मान के चलिए आपने यहाँ पे बहुत सारे पेजेस को ओपन करके रखे हैं, तो आपको जिस किसी भी पेज में जाना है तो आप उस पेज का नंबर यहाँ पे टाइप करेंगे और गो टू पे क्लिक करेंगे तो आप उस पेज में आ जाएंगे। अभी हमारे पास यहाँ पे एक ही पेज है, इसीलिए हमने यहाँ पे वन टाइप किया और गो टू पे किए तो ये पेज थोड़ा सा आपने देखा होगा कि स्क्रॉल करके वन में आ गया। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जो कि है आपका कंट्रोल के साथ में एच बटन। तो जैसे ही आप कंट्रोल एच प्रेस करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे रिप्लेस का ऑप्शन आ जाता है, यानी कि जो भी टेक्स्ट को आपने फाइंड किया, ठीक है, हमने जो पहले किया था फाइंड, टेक्स्ट को फाइंड करने के बाद में उसकी जगह पर यदि हम कोई दूसरा टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिख करके हम जैसे यहाँ पे कुछ लिख देते हैं और लिखने के बाद में यहाँ पे रिप्लेस ऑल पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे जो टेक्स्ट लिखा हुआ था वो उसमें रिप्लेस हो गया, यानी कि वो टेक्स्ट को चेंज कर देता है। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका नाम है कंट्रोल आई। इसका काम तो आपको पता ही होगा, ये क्या करता है, टेक्स्ट को इटैलिक कर देता है। जैसे आपका बोल्ड करता है काम करता है, उसी प्रकार से ये टेक्स्ट को इटैलिक करने का काम करता है कंट्रोल आई। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका नाम है कंट्रोल जे। ये क्या करता है, जस्टिफाई पैराग्राफ अलाइनमेंट करता है। तो जैसे ही मान के चलिए हम यहाँ पे कंट्रोल जे प्रेस करते हैं तो अभी आप देखिए कि आप हमारा जो टेक्स्ट का जो फॉर्मेट था वो कैसा आपको शो हो रहा है। यहाँ पे कुछ टेक्स्ट आप देख रहे हैं, कुछ चेंजेस आपको यहाँ पे देखने को ज़रूर मिले होंगे। जैसे ही हमने यहाँ पे कंट्रोल जे प्रेस करके हम वापस आ जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे देखिएगा पैराग्राफ में अभी कहीं पर भी सिलेक्शन नहीं है। जैसे ही हम यहाँ पे कंट्रोल जे प्रेस करेंगे तो देखिए ये जस्टिफाई कर देता है, यानी कि ये टेक्स्ट को क्या करता है, बैलेंस कर देता है, जो कि आपका यहाँ पे देख पा रहे हैं। पहले देखिए कैसा था, ये अभी यहाँ पे स्पेस कवर किया हुआ था, यहाँ पे भी एक लाइनिंग थी और यहाँ पे भी देखिए गैप मौजूद है। जैसे ही हम यहाँ पे कंट्रोल जे प्रेस करते हैं तो ये इस चीज़ को मैनेज कर देता है, यानी कि जस्टिफाई कर देता है। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका नाम है कंट्रोल के। तो जैसे ही आप यहाँ पे कंट्रोल के प्रेस करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे हाइपर लिंक ऐड करने का ऑप्शन ओपन हो जाएगा।
ये हाइपरलिंक ऐड करने का काफ़ी फास्ट तरीका होता है और ये शॉर्टकट मेथड है हाइपरलिंक ऐड करने का। यदि आपको नहीं पता कि हाइपरलिंक ऐड कैसे करते हैं तो हमको कमेंट कीजिएगा, मैं आपको उस पर एक अलग से वीडियो बना करके आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका नाम होता है कंट्रोल एल। ठीक है, कंट्रोल एल ये क्या करता है, टेक्स्ट को भी अलाइनमेंट करता है, लेकिन हमने उस वक्त सेंटर में किया था, ये लेफ्ट साइड में अलाइनमेंट करता है। जैसे ही हम यहाँ पे कंट्रोल एल प्रेस करेंगे तो देखिए कि लेफ्ट साइड में आपका टेक्स्ट यहाँ पे अलाइनमेंट हो गया। तो इसका काम बस केवल उतना ही है। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका नाम है कंट्रोल एम। ये क्या करता है, आपके पैराग्राफ को इंडेंट करने का काम करता है। इंडेंट का मतलब होता है कि जो भी हमने मान के चलिए यहाँ तक पैराग्राफ लिखा है, इसी को ये ड्रैग करेगा। जैसे हम एक फिक्स कर सकते हैं, जैसे हम ऐसे इस प्रकार कर रहे हैं रूलर की मदद से, लेकिन अब हम चाहते हैं इसको फॉर्मूला की मदद से करना, तो आप इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद में कंट्रोल एम प्रेस कीजिएगा, तो एक बार प्रेस करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आएगा, दो बार प्रेस करेंगे तो और ज़्यादा ये इंडेंट कर देगा, तीन बार प्रेस करेंगे और ज़्यादा इंडेंट कर देगा। तो इस प्रकार से ये कंट्रोल एम का आप यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका नाम है कंट्रोल एन। ये क्या करता है ये तो आपको पता होना चाहिए। ये क्या करेगा, आपके ms word में एक नया डॉक्यूमेंट ओपन करने का काम करता है कंट्रोल एन। तो जैसे ही हमने कंट्रोल एन प्रेस किया तो हमारे पास एक न्यू डॉक्यूमेंट ओपन होकर के आ जाती है। तो हम इस डॉक्यूमेंट को अभी क्लोज कर देते हैं। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका नाम है कंट्रोल ओ। कंट्रोल ओ का यूज़ हम लोग करते हैं फाइल को ओपन करने के लिए। मान के चलिए इस फाइल पे हम काम कर रहे हैं, हमको अर्जेंट कोई और फाइल की आवश्यकता पड़ती है, तब हम कंट्रोल ओ प्रेस करेंगे और सीधे चल जाते हैं हम ओपन सेक्शन में, जहां पे हम फाइल को ओपन कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसमें हम सीखते हैं पेजेस को प्रिंट करना। यानी कि आप समझ ही गए होंगे कि अब हम जानने वाले हैं कंट्रोल पी का यूज़। तो जैसे ही हम कीबोर्ड से कंट्रोल पी प्रेस करते हैं तो आपका पेज प्रिंट होने के लिए रेडी हो जाता है। और यदि आपको नहीं पता कि प्रिंट फॉर्मेट कैसे करते हैं तो भी वह वीडियो शायद बना होगा, तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख लीजिएगा। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका यूज टेक्स्ट को अलाइनमेंट करने का ही है। बस यहाँ पे शॉर्टकट की थोड़ा सा चेंज हो जाता है, जिसका नाम होता है कंट्रोल क्यू। तो जैसे ही हम यहाँ पे कंट्रोल क्यू प्रेस करते हैं तो ये क्या करेगा, आपके टेक्स्ट को लेफ्ट साइड में अरेंज करने का काम करता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं पैराग्राफ में। ठीक है, जैसे हम कंट्रोल क्यू प्रेस करते हैं तो ये आपके टेक्स्ट को लेफ्ट साइड में अरेंज कर देता है। तो इस की का आप यूज़ कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका नाम है कंट्रोल आर। ये क्या करता है, आपके टेक्स्ट को राइट साइड में अलाइनमेंट करता है। जैसे हम इस पैराग्राफ को सेलेक्ट करते हैं और कीबोर्ड से कंट्रोल आर प्रेस करेंगे तो देखिए ये आपके टेक्स्ट को राइट साइड में अलाइनमेंट कर देता है। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जो क्या करता है, आपके फाइल को सेव करने का काम करता है। तो समझ ही गए होंगे कि हमारा शॉर्टकट की है कंट्रोल एस। जैसे ही हम कंट्रोल एस प्रेस करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे सेव करने का एक विंडो आ जाता है, जिसके बाद हम फाइल को जहाँ सेव करना चाहते हैं वहाँ पे हम सेव कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जो क्या करता है, आपके टेक्स्ट को इंडेंट करता है, हैंगिंग इंडेंट करता है, जो कि शॉर्टकट की होता है कंट्रोल टी। देखिए कैसे हम इसको पहले यूज़ करते हैं। मान के चलिए ये हमारा लाइन है, इसको हमने सेलेक्ट किया। अब यहाँ पे हम कंट्रोल टी प्रेस कर रहे हैं तो देखिए आपका कुछ टेक्स्ट यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। जैसे कि आपने पहले देखा होगा कि जब हमने शॉर्टकट की बताया था उसमें भी इंडिकेट ही किए थे, लेकिन ये थोड़ा अलग है। देखिए जैसे हमने यहाँ पे कर्सर रखा हुआ, ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो हम देखते हैं कि ये ऑप्शन आपको कहाँ पे दिया गया है। इंडिकेट वाला ऑप्शन हमें मिला था। देखिए ये आपके लेआउट के अंदर में दिया गया हुआ है इंडि इंडेंट का ऑप्शन, ठीक है। इसी का यूज़ हम लोग करते हैं फॉर्मूला की मदद से। देखिए ये अब यदि हम चाहें लेफ्ट साइड में करना तो देखिए ये लेफ्ट साइड हो रहा है, जैसा कि फॉर्मूला लगाते वक्त आपने देखा है। राइट साइड करना चाहते हैं तो आप इसको बढ़ा सकते हैं। और ये साथ ही में काम करता है बिफोर और आफ्टर में भी। जैसे हम बिफोर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ गैपेस देखने को मिल जाते हैं, और जैसे हम इसको कम करते जाएंगे तो आपका जो गैप है वो कम होता जाएगा। तो इस प्रकार से आप इंडेंट फंक्शन जो शॉर्टकट की होता है इसका इसका आप यूज कर सकते हैं। तो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जो क्या करता है, टेक्स्ट को अंडरलाइन करने का काम करता है। तो आप समझ ही गए होंगे कि किस शॉर्टकट की की हम बात कर रहे हैं। तो वो होता है आपका कंट्रोल यू, जो कि अंडरलाइन करने का आ, काम करता है, जिसको हम लोग अंडरलाइन करने के लिए यूज़ करते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे जानेंगे पेस्ट करने का क्या शॉर्टकट की होता है। जैसे आपने पहले देखा कि हमने कॉपी किया था कंट्रोल सी से। अब मान के चलिए हमको इस जो डेटा हमने यहाँ पे कॉपी किया है इसको पेस्ट करना है, तब हम यहाँ पे कंट्रोल we की मदद से पेस्ट कर सकते हैं। तो हमारा शॉर्टकट की बना कंट्रोल we. अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले शॉर्टकट की की ओर, जिसका काम होता है टेक्स्ट को कट करना, कॉपी नहीं करना, कट करना। अभी तक हमने कॉपी करने के बारे में ही जाना। तो देखिए जैसे मान के चलिए हम इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करते हैं और कंट्रोल एक्स प्रेस करेंगे तो आपका टेक्स्ट वहाँ से हट जाएगा, क्योंकि हमने उसको कट कर लिया है। अब उस टेक्स्ट को जहाँ पे भी हमको पेस्ट करना है तो कंट्रोल we की मदद से हम उस टेक्स्ट को पेस्ट कर सकते हैं। तो अब हम जानेंगे कंट्रोल वाई। ये काम करता है टेक्स्ट को रीडो करने का। मान के चलिए हमने यहाँ पे कुछ काम कर रहे थे, जो भी टेक्स्ट लिखा था, गलती से हम क्या करते हैं, कंट्रोल जेड की मदद से बैक कर देते हैं। ठीक है, जैसे ही हम कंट्रोल जेड की मदद से बैक कर दिए, अब हमको वापस से वो टेक्स्ट लेना है जो पहले मौजूद था, तो उसको लेने के लिए हम कंट्रोल वाई की मदद से रीडो कर सकते हैं उस टेक्स्ट को, यानी कि वापस ले सकते हैं। और कंट्रोल जेड की मदद से हम बैक कर सकते हैं। कोई भी काम कर रहे हैं, मान के चलिए हम इस प्रकार से काम कर रहे हैं, अब हमको पुनः बैक जाना है, यानी कि ये डिटेल हमको नहीं चाहिए, बैक जाना चाहते हैं तो कंट्रोल जेड की मदद से हम बैक जा सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपने ms word का ए से लेकर के जेड तक का जो बेसिक शॉर्टकट कीज था उसके बारे में आज जानकारी आपने ले ली है। अब अगले वीडियो में आप सीखेंगे ms word का एडवांस लेवल का शॉर्टकट कीज के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और ये आपको ms word में एक्सपर्ट बनने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा, जो शॉर्टकट की हम आपके लिए अगले वीडियो में लेकर के आने वाले हैं। तो उस वीडियो को आप जल्द से जल्द उसका नोटिफिकेशन पा पाएँ, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को ध्यान रखिएगा, ऑल पर ज़रूर सेट करके रखें, ताकि जैसी मैं वह वीडियो डालूंगा आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। और चाहें तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, आपको वहाँ पे M S Word, M S Excel हो गया, पावर पॉइंट है, जिस जो भी ऐसे एप्लीकेशंस है इन सभी की प्लेलिस्ट बनी हुई है, जिसमें आप फ्री ऑफ कॉस्ट उसकी जानकारी ले सकते हैं। साथ ही में टैली, जिसके लिए आप इंस्टीट्यूट में सीखने जाएंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा चार्जेस पे करने पड़ते हैं, लेकिन आप हमारे चैनल पर टैली जीरो कॉस्ट पर सीख सकते हैं, जिसका भी प्लेलिस्ट का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, तो आप वहां से उन सभी वीडियोस को जा कर के ज़रूर देखिएगा। और अगला वीडियो तो आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उसमें हम एडवांस लेवल की शॉर्टकट कीज़ के बारे में आपको बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप प्लेलिस्ट में विजिट कीजिए और हमारे वीडियोस को देखते रहिए।